Hello everyone and welcome back to my channel. So this video is about your new vacancies of DSSSB. तो आप लोग DSSSB की साइट पे जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं वो पीडीएफ। मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे और टेलीग्राम पर भी कि जो आपकी नई वैकेंसीज आई हैं। प्लस उसमें आपको स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट की वैकेंसी मिलेगी, मगर वैकेंसी खाली दो है, ठीक है, एक जनरल कैटेगरी एक दूसरी कैटेगरी की है। तो मैं बता देती हूँ, मगर फिर भी अगर किसी बच्चे को लग रहा है कि उसका एग्जाम अच्छा हो सकता था, शायद नहीं हो पाया, तो वो एग्जाम फॉर्म या एप्लीकेशन फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकता है। क्या क्या हो गया अगर दो ही वैकेंसी है, मगर अगर जिसको है कि हाँ शायद वो कर सकता था तो फिल ज़रूर करे। अब मैं आपको पोस्ट बता देती हूँ, काफ़ी सारी पोस्ट है इसमें, सेल्समैन, स्टोरमैन, एक इसमें ना अकाउंट असिस्टेंट कैशियर की भी जॉब है, पीजीटी कंप्यूटर साइंस की आई है, PGT English, Sanskrit, music and painting and मतलब बहुत सारे हैं। मेन मैं आपको स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट की बताती हूँ। तो आपकी जर्नल की एक वैकेंसी आई है और एक वैकेंसी आपकी ओबीसी की आई है, बाकी किसी की वैकेंसी नहीं है, ठीक है। आपकी एक एक वैकेंसी मतलब total number of two vacancy आई है स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट की। वहीं पर मैं अगर आपको बताऊं बाकी तो और जो जॉब्स होती है, आपका टीजीटी कंप्यूटर साइंस भी है, डोमेस्टिक साइंस टीचर है, ठीक है, जूनियर असिस्टेंट है आपका, और आपकी असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट्स, ठीक है, उसमें थर्टीन वैकेंसी है जनरल की, सेवन ओबीसी की, then S C three and S T one and P W D two, ठीक है, ऐसे इसमें कुछ वैकेंसीज आई हैं, आई हुई हैं। तो ये अकाउंट असिस्टेंट, असिस्टेंट मैनेजर, ठीक है, तो ये है अकाउंट्स वालों स्टूडेंट्स के लिए। कॉमर्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं मतलब कि उनके लिए वैकेंसी है, उसमें वैकेंसी आपकी थर्टीन, ट्वेंटी थ्री ऐसे अच्छी खासी वैकेंसी, मतलब बल्क में तो नहीं है मगर फिर भी कॉमर्स के लिए एक अच्छा वो है। मैं आपको सिलेबस एक बार बता देती हूँ इसका। स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट का जो आपका पुराना क्राइटेरिया था वही क्राइटेरिया है, उसका कोई क्राइटेरिया अलग नहीं है। जो आपने देखा था कि आपका पीजी होना चाहिए या तो स्टैटिस्टिक में, मैथमेटिक्स में, अगर या फिर आप कॉमर्स या इकोनॉमिक्स के हैं तो आपने स्टैटिस्टिक एज अ सब्जेक्ट पढ़ा हो अपना यूजी या पीजी में, उसका तो आपका वही क्राइटेरिया है। अब हम यहाँ बात करेंगे हमारे अकाउंटेंट और जितने भी हमारे assistant manager and account assistant हैं हम उनकी बात करेंगे। तो ये सिक्सटी फोर स्लैश ट्वेंटी फोर आपका एडवर्टीजमेंट है, तो हम इसको देखते हैं। एक बार मैं जल्दी से आपको इसका सिलेबस बता देती हूँ। मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूंगी, आप लोग आराम से पीडीएफ रीड भी कर सकते हैं। जो भी आपको पॉइंट्स देखने हैं ध्यान से, वो सारे पॉइंट्स, उसका सिलेबस कैसा है वो भी हम एक बार ब्रीफ में भी पढ़ेंगे, मगर एक बार मैं आपको बस एक ओवरव्यू के लिए बता देती हूँ कि जो आपका फॉर the post of हम बात कर रहे हैं असिस्टेंट मैनेजर, तो इसके लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या है, एम कॉम ऑनर्स होना चाहिए, सॉरी बी कॉम ऑनर्स होना चाहिए with knowledge of computer accounting. तो ये बी कॉम ऑनर्स वालों के लिए है, ठीक है। और जो आपका है अकाउंट्स असिस्टेंट, उसके लिए आपको बी कॉम होना चाहिए विद मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंट, ठीक है, और हैविंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर। तो ये आपका है।
असिस्टेंट अकाउंट का। तो असिस्टेंट अकाउंट में तो बीकॉम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, मगर लेकिन जो आप उसके लिए करेंगे फॉर द असिस्टेंट मैनेजर, उसमें आपने बीकॉम ऑनर्स किया हो, ठीक है। तो मतलब ये ग्रुप सी की दोनों जॉब है, ये भी अच्छी हैं फॉर कॉमर्स स्टूडेंट्स, तो आप वो कर सकते हैं। तो दैट्स ऑल, बस मुझे यही बताना था कि आपकी स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट की दो वैकेंसी आई है, प्लस कॉमर्स वालों के लिए भी अकाउंट्स की आई है, मैनेजर अकाउंट और असिस्टेंट मैनेजर बनने के लिए। So that's all for today. I hope you guys like this video, ठीक है। तो ये बेसिक आपकी वैकेंसी जो है ये उससे रिलेटेड है, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी, तो आप लोग चेक कर लेना आप किस किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट काफ़ी सारी है। मैंने तो बस आपको जो बेसिकली मैं पढ़ाती हूँ उनके बारे में डिस्कस किया, आप और भी देख सकते हैं जिसमें भी आप की एजुकेशन उसमें आती है, आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बाय बाय, गुड नाइट।